साथ दिन की ब्रिटेन के दोरे पर गए कॉंग्रिस सांसद राहुल गांदी ने एक बार फिर से मोधी सरकार की खुले मंच पर आलोचना की है लंदन में इंडियन जर्नलिस्ट असोशेशन ने इंडिया इंसाइट्स के तहत राहुल गांदी से चडचा की इस दोरान राहुल ने कहा देश का अपमान मैं नहीं बलकि खुद पी-म मोधी करते हैं राहुल ने कहा कि जो लोग प्रधानमंत्री मोधी या उनकी सरकार पर सवाल उठाते हैं उस पर हमला किया जाता है बीबीसी के साथ भी यही हुआ राहुल ने इंकम टेक्स रेड लोग सबाद चुनाव में उमीदवारी और इंडिया चीन रिलेशन्चिप पर भी बात की घुशना की थी कि आजादी के सतर साल में भी कुछ नहीं हुआ उन्होंने कहा था कि हमने एक दशक को खो दिया भारत में बेहिसा प्रिश्टाचार है यह सब उन्होंने विदेश में कहा था मैंने कभी अपने देश का अपमान नहीं किया मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा जब वे कहते हैं कि सतर साल में कुछ नहीं हुआ तो उसका भी आख मूंदकर समर्तन किया जाता है इसका उल्टा जो लोग उन पर या उनकी सरकार पर सवाल उठाते हैं उस पर हमला किया जाता है कुछ ऐसा ही ब्रिटिस ब्रोडकास्टिंग कॉर्परेशन बीबीसी के साथ हुआ है बीबीसी ने गुजरात दंगों पर डॉक्यमेंटरी बनाई और मोधी सरकार ने भिवात पैदा कर दिया इसे एक प्रॉपगेंडा बताया